मनु महराज के दो पुत्र थे प्रियदत और उत्तानपाद उत्तानपाद की दो पत्निया थी सुरूची और सुनीती उत्तानपाद सुरूची से अधिक प्रेम करते थे, सुनीती से थुड़ा कम करते थे सुनीती के बेटे का नाम द्रुव और सुरूची के बेटे का नाम उत्तम था एक बार उतान पाद सिंगासन पर बैठे हुए थे द्रुव भी खेलते हुए राज महल में पहुँच गए उस समय उनकी अवस्ता पांच वर्ष की थी उत्तम राजा उतान पाद की गोदी में बैठा हुआ था द्रुव जी भी राजा की गोदी में चड़ने का प्रियास करने लगे सुरूची को अपने सौभाग्य का इतना अभिमान था कि उसने द्रुव को डाटा और बोलने लगी इस गोद में चड़ने का तेरा अधिकार नहीं है अगर इस गोद में चड़ना है तो पहले भगवान का भजन करके इस शरीर का त्याग कर और फिर मेरे गर्ब से जनम लेकर मेरा पुत्र बन तब तु इस गोद में बैठने का अधिकारी होगा दुरुव जी रोते हुए अपनी मा के पास आए मा को सारी व्यथा सुनाई सुनीती ने सुरूची के लिए कटू शब्द नहीं बोले उसे लगा यदि मैं उसकी बुराई करूंगी तो दुरुव के मन में हमेशा के लिए वैर भाव के संसकार जाग चाएंगे सुनीती ने कहा दुरुव तेरी विमाता ने जो कहा है सही कहा है बेटे यदि भिक्षा मांगनी है तो फिर भगवान से ही क्यों न मांगी जाए भगवान तुझ पर कृपा करेंगे तुझे प्रेम से बुलाएंगे गोद में भी बिठाएंगे अब तुम वन में जाकर नरायन का भजन करो बालक ध्रोव मा का आदेश प्राप्त करके चल पड़े जैसे ही चले भगवान के रास्ते पर नगर से बाहर निकलते ही उनको देवरिशी नारद मिल गए क्योंकि कहा गया है न कि हम यदि भगवान के रास्ते पर चलें तो हमें अपने आप ही साहता मिल जाती है नारद जी ने ध्रुव के सिर पर हाथ रखा और आशिरवात दिया और पूछने लगे बेटा तुम कहां जा रहे हो ध्रुव ने सारी घटना बताई नारद जी थोड़ा परिक्षन करना चाहते थे पांच वर्ष का बालक भगवान के दर्शन के लिए भयंकर बन में जा रहा है नारद जी जानते थे कि ये जगडे के कारण निकल आया है वो देखना चाहते थे कि कहीं ये बीच से ही लोटना जाए नारद जी ने कहा बेटा पांच वर्ष की तेरी अवस्ता है तेरा मान क्या और अपमान क्या अगर माने कुछ कह भी दिया तो पांच साल के बच्चे के लिए क्या बड़ी बात है तुने जो भगवान से साक्षातकार का रास्ता अपनाया है वो आसान नहीं है बड़े बड़े संत लोग घर छोड़ कर आ जाते हैं उनके बाल सफेध हो जाते हैं फिर भी सबको भगवान नहीं मिलते ये बड़ा कठिन रास्ता है एक बार फिर से विचार लो दुरुव जी ने कहा महाराज आप मेरे रास्ते में सहयोग कर सकते हो तो करिए आने अथा मुझे सलहा मत दीजिए मैं ये रास्ता छोड़ने वाला नहीं हूँ नारज जी बहुत खुश हुए और दुरुव जी को तुरंत अपना शिष्य बना लिया दुरुव जी ने दीक्षा नहीं मागी नारज जी ने स्वेम दिख्षा दे दी ये भगवान की किरपा है नारज जी ने कहा बेटा मैं तुमको मंत्र दूंगा नारज जी ने दुरुव को चर मंत्र दिया ओम नमो भगवते वासु देवाए और कहा बेटा ब्रंदावन में जाकर इस मंत्र का जाप करना और मन, वानी और कर्म से ठाकुर जी की सेवा करना दुरुव जी ब्रंदावन में आकर साधना करने लगे दुरुव जी अनजल का त्याग करके भगवान के ध्यान में लग गए साधना करते करते दुरुव जी को भजन में इतना रसाने लगा कि अंगूठे के सहारे खड़े हो गए हात जूड लिये और भगवान का ध्यान हिर्द्य में किया वही परमात्मा सब जगे विद्यमान है ऐसा ध्यान करके अपने प्राणों को रोक लिया दुरुव जी ने जैसे ही प्राणों को रोका सारे संसार के प्राण रुख गए संसार के लोग छट पटाने लगे देवता दोड़े दोड़े भगवान के पास गए और बोले प्रभू ये क्या हो रहा है भगवान मुस्कुराए और बोले मीरा एक छोटा सा भक्त है वो प्राणायाम करके मेरा ध्यान कर रहा है घबराओ मत मैं उसको दर्शन देने जा रहा हूँ भगवान गरुण जी पर बैटकर दुरुव जी के पास पहुँचे तो दुरुव जी हाथ जोड़ कर खड़े थे आँखें बंद थी शरीर रोमान्चित था पुलकित था और गदगद था दुरुव जी को अंदर ठाकुर जी का दर्शन हो रहा था और बाहर भगवान दुरुव जी का दर्शन कर रहे थे दुरुव जी आँखे खोल नहीं रहे भगवान ने लीला की और अंदर के दर्शन को छुपा दिया धुरुव जी ने छट पटा कर आँखे खूली तो देखा ठाकुर जी सामने विद्धेमान है धुरुव जी भगवान की स्तुती करना चाहते हैं पर नहीं कर पा रहे हैं भगवान ने उनके कपोल पर शंक का स्पर्श कर दिया अब तो धुरुव जी के मुख से सरस्वती प्रकट हो गई विस्तुती करते हैं हे परभू इन छे महिनों में मुझे इतना आनंद मिला है कि अब मुझे राज्य की कोई इच्छा ही नहीं है राज्य की इच्छा मुझे कीचड के समान लग रही है मेरी इस जिंदगी को छुडा कर अपने चर्णों में स्थान दीजिए प्रभू भगवान ने कहा बेटा ध्रोव मेरे चर्णों में तो तुम्हें स्थान मिलेगा ही पर अभी तुम राज्या बनकर राज्य का सुख भोगो मुझे दिखाना है कि जो मेरे रास्ते पर चलता है उसे मैं सांसारिक सुख भी देता हूँ पारलोकिक सुख भी देता हूँ और अंत में मैं तुम्हें अटल पदवी दूँगा इसके बाद दुरुब राज्या बनकर प्रजा का पालन करने लगे 36,000 वर्ष तक पृत्वी पर साशन करने के पश्चात पिर राज्ये का भार अपने पुत्र को सौप कर बद्रिक आश्रम चले गए और वहाँ जाकर बजन करने लगे बहुत समय बीतने के बाद भगवान ने दुरुब जी को लेने विमान भेजा दुरुब जी को अपनी मा की याद आई उन्होंने कहा भगवान मेरी मा की प्रेणा से मुझे आपकी प्राप्ती हुई है आते मैं मा को साथ लेकर जाऊंगा भगवान ने कहा देखो तुम्हारे आगे तुम्हारी मा का विमान जा रहा है इसके बाद दुरूब जी विमान में बैठ गए और दुरूब लोग पहुँच गए जिसकी सब्तरिशी परिक्रमा करते हैं ये है भगवान की भक्ती का प्रभाव दुरूब जी को इस लोग में सफलता मिली और परलोग में भी ऐसा पद मिला जो आज तक किसी को नहीं मिला दुरूब ने वन में निरहार रहे कर भजन किया भजन में रसाता है तो वो शक्ती मिलती है जो भोजन में भी नहीं मिलती जब हम भगवान के रास्ते पर चलते हैं तो वह भगवान सब कुछ स्वेम संभाल लेता है दुरुप जी को भी नारज जी मिल गए और उन्होंने बिना मांगे दीक शादी अच्ची शान्ती और सुख केवल भगवत भजन में ही है इसी प्रकार की अन्यवरत एवं पौरानिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुचा कर तर्म लाब प्राप्त कर सकें